आज आज इस दुनिया के जो सबसे बर्निंग इश्यू है उस पर गुफ्तव करने के लिए यहां पर जमा हुए है इस वक्त पुरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि मुसल्मानों की जो सूरते हाल है यानि एक दो जखम नहीं जिसा में सारा चलनी बेचारा परिशाय कहां से निकले तो ये सूरत इहाल पूरी दुनिया के अंधर चाहे घरमा हो, चाहे हिंदुस्तान हो, चाहे फलस्तین हो, मुसल्मानों की एक जिसे सूरत इहाल है यानि इकबाल ने जो बात कही थी मुसल्मानों के लिए 21-वी सदि भी वाइसे शुरू ही जैसी के 20 से भी शुरूई थी हो गया माई देना बर्जा मुसलमा कलो तो ये सुरत्जाल इसवक्त पूरी दुनिया में उम्मत मुस्लिमा की है और ये सुरत्जाल बड़ी दर्दनाक सुरत्जाल है तो को किसुरत्जाल तो तकरिवान मुमालिक में एक जैसी है लेकिन मजीद अक्सा की वाज़े से फलस्तीन का जो दर्ध है या उस दर्ध की शितर्ध है या उसका जो कल्व है वो दूसरे मुमालिक से ज्यादा बढ़ जाता है आज हमारी कोशिश है कि इस से मसले को हम समझेंगे तो यह तीन लेक्चर हमारे इसका इनकाद किया गया है इस सीरीज का तो पहले लेक्चर में हमें कोशिश करेंगे कि बैतुल मक्दिस की क्या तारीख है उस तारीख को हम समझने की कोशिश करेंगे तो पहले लेक्चर में बिलकुल इप्तिदा जमाने से तो उस्मानिया सल्तनत के खात्मे तक वहां तक हम लोग उसको कवर करेंगे तेकर्ण लेक्षर में इंशालला जो मौजुदा तनाजूर में अरब-फलस्तिन फलस्तिन और इसराइल कंफिलिक्ट तो है उसका हम मुताला करेंगे और उसके बाद नियू वर्ड ओडर क्या है अब आलमी निजाम में ये चीज़े कैसे एक्जिकूट होने वाली है और क्या हो रहा है और क्या होने वाल है उस पर हम कुछ गुफतगू तीसरे लेक्षर में करेंगे तो आईए आज पहला लेक्षर हम लोग शुरू करेंगे बैतुलमक्दिस की तारिक से बैतुलमक्दिस जो है असलिए एक शहर है और जो लेटस तारिकलोजिकल सर्वे जो है उसके अकॉर्डिंग ली ये दुनिया का मतलब अल्मुस्ट ग्यारा हजार साल पुराना शहर है इसकी तारिक दुनिया के किसी भी शहर की तारिक से अलग है मुनफरित तारिक है इसकी ये हजारों साल पुराना शहर है इसकी एहमियत इस ते बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कई अंबिया का ये मत्फन है दुनिया की तैजिबू और रुहानियत का मरकज है लेकिन इस शेयर के साथ हमेशा हम ये कहेंगी कि इतना कुछ मसायल लगे रहे हैं ये आप देखे हैं कि नेचरल क्लामिटी जो है यहां पर आते रही हमेशा से यहां जलजले आए यहां पर मु इसलिए एकबाल ने जब से मुसल्मान भी शेयर की तारिक से जुड़े जब से मुसल्मान मुस्तगिल अपने खून से इसको सीच रहे है इसलिए एकबाल ने कहाता है कि एरदे पाक तेरी हुर्मत पर कट मरे हम है है खून तेरी अब तक रवा हमारा तो अजी सात्यों यह नहीं क्या मसला है कि जिसकि वुजे से पूरी दुनिया परेशान है और पूरी दुनिया के जो तीन बड़े मजाहिव है जिनकों अब रहीमिक मजाहिब करते नहीं जो हज़रत इब्राहीम से जिनकी निजवत है वो तीनों की इसमें बहुत यादा दिल्चस्पी है तो पह इसरा में फरमाया गया है कि पाक है उजाट जो अपने बंदे को रात और रात मजीद हराम से मजीद अक्सा ले गया जिसके इर्द गिर्द के माहुल को हमने बरकतों से मामूर कर रख रहे हैं मकसद यह था कि उनको हम अपने निशानिय दिखा दे पेशा कर लगा खूब सुन करते हैं कि अल्ला के नभी दें फरमाया सिर्फ तीन मजीदों की जानिव शुद्रेहाल यानि इबादत की नियाद से सफर करना सफर किया जा सकता है मजीद हराम मजीद नुभी और मजीद अक्सा यानि यह तीन ही मसाजिद ऐसी है कि जिनके लिए अगर हम सफर करके करेंगा तो उसका बहुत ज़्यादा अजर बनाएंगा इसी तरह यह मुसल्मानों का किबला हुआ है मजीद अक्ता को मुसल्मानों के लिए पहला किबला होने के हैसियत हासिल है बासे नभी के दस्वे साल इस्रों मेराज के मौकर पर नमाद की फरजियत के बाद से लेकर तवियि किबला की होर तक मुसल्मान वैदिव मगदिस की जैनी नमास की जानी रुख करगे नमास पर ते रहे मदीना scar के बाद सोलह या सत्रह मातिक उसी की जैनी तरह लेक नमास परते। रहे यहां तक कि अल्लह तरह से ना नान। तारीख मजईद मॉजद है जिसमें मुस्लमानों ने एक ही नमाज में बैति-ल्मॉद्टिस और खाना काबा की जानब नमाज अदा की थी. मजद अक्सा कि एक और दीन हिस्थित है और यह हमारे और दूसरे लोगों केुंडर्मियान दे मुश्तरिक है। यानि उसको इस बात का भी इजाद हासिल है कि ये दुनिया में तूसरी मज़ीद है तो कवातुल्ला है। लेगन दुनिया की दूसरी जो मज़ीद है वो पेतुल्ला है। और इसकी तामिर जो हदरति याकूब बैस्सलाम ने किती इसी तरह यह इस्रा और मेराज की सरदमीन ए यह भी उसकी एक फ़दीलत है इसी तरह भड़े अंबिया जो है यहां पर नहीं उनकी जबी जभी तरह आप इसको अंबिया और बेकार्द की सरदमीन जए कहा जाता है पर आमें इतने खुद इसको बरकात किसा जमीन का है। फिर अजरत इबराहीम, अजरत लूत, हजरत इसाख, हजरत सारा, जिसी बढ़ी-बड़ी शक्शियाथ जो है, वहीं पर बफन है। हजरत जकरिया, हजरत इसा, हजरत इयाया, इनका तरलुग जोई उसी जमीन से है उसी के करीब में जो हदरत मूसा का मत्फन है हदरत सुल्मान, हदरत दावुद इन लोगों की निजबत जोई इसी जमीन से है तो ये सारी जो वजुखाथ है इसकी वज़े से उसकी दीनी आहिमेत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यानि आज भी अर्ज फलस्तीन में कई अम्बे अक्राम आराम फर्मा रहे हैं जिन में सबसे नुमाया हस्ती जो है वज़रत इब्राहिम अलेस्सेलाम की है जिनकी कबर अलग खलील शहर में है अजरत इसाग अजरत युसूब अजरत याकूब उनकी कबरे भी इसी सर्दमीन में है तो यह यानि एक बहुती बड़ा रूहानियत का मरकज मुसल्मानों के लिए बन जाता है इन वज़ुहात की बिना पर इसी तरह यहुदियों की बड़ी दिल्चस्पी इससे है और वैसी दिल्चस्पी इसाइयों के भी है अब जाहर है जो अंबिया हमारे है वो सारे अंबिया इसाइयों के भी है तो इसाइयों के नजदीक भी यानि हमारे हां तो जो बुन्यादी मरकज है हमारा वो तो काबा है लेकिन इसायों के नजदिक बुनियादी मरकद वो बैतुल मक्दिस है और वो उनका अपने दीन का मरकद तसवर करते है इसलिए उनकी भी बड़ी अकीदते वहां चुड़ गई यानि वहीं पर हज़ती इसा की विलादत हुई उन्होंने दावाती काम मुहीं किया वहां उ इसायों के अकीदे के मुताबिक तो वह रास्ता भी वहीं पर है इसी तरह बैतलेम और नासरा जहां पर आज़ते इसा की पैदाइश्वी जाए उनके जिंदगी गुजरी जाए उन्होंने बशारते दी जाए उनके वास्क है वो सारे मकामा जो है वो इसी शहर से इसी मुल जिसता है इसी तरह यहूद की बहुत ज्यादा दिल्चास के अंदर है यानि यहूद फलस्तीन को मौद सरजमीन तसवर करते हैं जैसा ओल्टेस्टमेन में जिकर है और वो उसकी अपनी कंप्लीट हिस्ट्री का सेंटर यानि फोकस पॉइंट उसको समझते हैं उनके अंबि यहूद को बहुत ज्यादा इंपोर्टन पड़ जाती है इसी तरह हदरत सुलेमान का जो हैकल था वो हैकल वही पर था और यहूद की जो कोई हिस्ट्री रही तो उनका सबसे 400 साल का गोल्डन पिरेड है और सुलेमान दावद लेसलाम का वो इसी शहर में और इसी मुलक में गुजरा है तो उनका यह मानना है कि फिर से वो अपनी अजमत रफ्ता जो उनके ग्रेटनेस के जो दिन थे वापस से वो अपनी पुरानी माजी को उसी वक्त पा सकते है जब यह मुलक उनके कबजे में आ जाएंगा तो अब तीनों जो मजाहिब हैं उनके मानने वालों का अकीदा इस शहर से जुड़ गया है शायद इनसानी तारिख में सिर्फ एक ऐसा अकिला मकाम है कि जिसके यह नहीं तमामी लोग के अकायद जो है उससे जुड़े हुए हैं तो हम पहले देखें कि यह फलस्तिन की तारीख क्या है जिसा मैंने बताया कि जड़ी तैकीक के सब्सक्राइब के बात आई कि 11000 साल पुराना शहर है यह ना बैतुल मुकदस को अलकुत्स भी कहते हैं यहां मुसल्मानों का किबले हुए मजीद अक्सा और कुबत सुख्रा दोन है कुबत सुख्रा जो पीले कलर का गुंबद हम देखते हैं तो इसलामी तरह से तामीर का बहतीरी नमूना है यह मक्का मुकराइब से तक्रिबान 1300 किलो मेंटर के फासले है योडोपयान लोग इसे यहरो शलम भी कहते है इसका जो पुराना नाम असल में यह वह यह तो यह जो जो जीए यह दौन दोर में बदलते रहती है तो असल जो उसका नाम है वह ये यहरोश जरोशलम के नाम से ही पुलाते हैं असल में इसका जो नाम अलकुत्स पड़ा तो वो बैतुल मुकद्स जो लिखते हैं उसको दरसल उसे मुराद है कले सुलेमानी था इसको इबरानी जबान में बैत हमकच का तर्जुमा है लेकिन बाद में यानि वो सरिफ एक इमारत पर के अपला होने के वजाए पूरे शहर के लिए उसे बैतुल मुकद्स कहा जाने लगा तो अब वो शहर का नाम भी वही है और जो हुर्मत का मकाम है जिस पर यह पूरा कंफ्रिक्ट है वो मस्जिद अक्सा है रूमियों ने इस वे इलिया का नाम भी दिया था ठीक है बैतुल म पहाड़ी के नाम से जाना जाता है और इसी पहाड़ी पर मजीद अक्सा और कुबत सुखरत दोनों वाकिए है जैसे मैंने बताया कि हज़द याकूब ऑले सलाम ने वही इलाही के मुताबिक मजीद बैतुल मुकद्स यानि इसको मजीद अक्सा कहते है उसके बुनिया डा अब मजीद अक्सा यानि एक ऐसी कोई छोटी सी बिल्डिंग नहीं है एक छोटी ऐसी मजीद नहीं है बलकि एक बहुत बड़ा कंपाउंड है और उस पूरे कंपाउंड को हरम कुद्सी कहा जाता है जिसमें कई इमारते हैं सबसे आयम तरीन जो कुबत सुखरा जो पीले क मजीद अलग है इसके बारे में कई किताबे में ने देखा तो इसकी जो तफसिलात मुझे नजर आई थोड़ी मैं यहां शेयर करता हूं तो मजीद अक्सा काफी बड़ा उसका कंपाउंड है और उसके तकरिवन पंदरा दर्वाजे है चोटे मिनार उसके अलावा है दस से अलग-अलग मसाजीद इस कंपाउंड में है पानी की कई सभीलिय है उसके अंदर हैना 26-25 वहां पर कुए है तो यह इस मजीद का कंस्ट्रक्शन ऐसे है फलस्तीन को अगर हम देखते हैं तो यह चोटा सा मुल्क है लेकिन इसमें आबो हवा और इलाके बहुत तो जाता है लेकिन फलस्तीन की जो अहमयत है वो उसके जो मुक्तलिफ शहर है उनकी वज़े से उसके अहमयत है यह आप देखेंगे कि यह दुनिया के किसी भी मुल्क में इतने ज्यादा इंपोर्टन जो सिटीज है वो किसी एक कंट्री के अंदर नहीं है जितने फलस्तीन के इन्हें आप देखेंगे कि इसका सबसे अहम शहर जो है वो अलकुत्स है जिसको बैत्तर मुकंदस या इलिया भी कहा जाता है तो यह शहर जो तकरिबन 5000 साल पुराना है जिसको यबूसियों ने आबाद किया था और उस वक्त से यह फलस्तीन का कैपिटल है और इंटरनेश अधिक मक्का और मदिना के बाद तीसरा अहम शहर यह है और यह एमियत उसको मदीद अक्सा की वज़े से है और बाकी दीगर शहरों से भी यह बहुत ज्यादा मर्बूत है फिर इसका दूसरा और अहम शहर अल-खलील है अधरत इबराहिम खलीलूल्ला की जानिब यह शहर म वाकिए है जिस वक्त मुसल्मानों ने इस शहर को फते किया था तो अहिए घ हो लेगए यह भी ज्यार गया था। उनका जाय पैदाईश भी यही शहर है इसी तरह अगला शहर है नाबलस यह शहर हज़ते उम्रु बिन आस ने फते किया था यहाँ पर कई बड़े-बड़े यहाँ इतना कदा मुख्दसी, अल्लम मरवादी, अलसफारीनी कई बड़े-बड़े शहर यहाँ पर इस्लामिक हीर कह सकते हैं कि सबसे बड़ा शहर है, यह इजीप्ट, पैलस्टीन और अरब तीनों के दर्म्यान से एक बिजनिस रूट के तोर पर यह इस्तिमाल होता रहा, इसका नाम घज़ा क्यों है, उसकी एक बड़ी तारीख है, अल्ला कि नभी करीम, रसूल सल्वाल लाल सलम के जद लिए, है ना, तो घज़त कहते हैं कि जिसमें शुजात के किसी ने कोई शेर फटे किया, तो उनके नाम पर यह शेर का नाम घज़ा रखा गया है, एक और बड़ी हस्ती इस शेर में पैदा हुई थी, हमारे जो फिख के चार इमाम हैं, तो उसमें से इमाम शाफई की पैद तो दीनी वो तारीखी मकाम के विए से अलकुत से करीब होनी के विए से यह एक बड़ा, यह हम यह कहेंगे, सयाती मकाम हैं, तो बैतलहम और अननासरा, यह दो शेर ऐसे हैं, जिन से इसाइयों को बहुत ज़्यादा, हम यह कहेंगे कि रखबत है, उसके बाद आखरी एक इ हादिसवा रिवायत में इसका तस्किरा आया है, यह है लुद, यह फलस्तिन का बड़ा कदीम शहर है, यहां से तक्रिबान अलकुत से यह 38 किलोमेटर के फासले पर है, और 6000 साल पुराना यह शहर है, तो यह रिवायत में आता है, कि इसी शहर के अंदर हज़रत इसा अब जो उतका historical background है, religious point of view से वो मैं बयान करूँगा, तो सबसे पहले मजभी तोर पे जो शक्सियत फुलस्तिन में गई, वो हज़रत इबराहीम की शक्सियत थी, यह नहीं हज़रत इबराहीम की पैदाईश इराक में हुई थी, है ना, तो वो इराक से आकर शाम में से गु पर आप प्रांसफर हुए, फिर इसी सफर के दोरान आपके मुलकात वहां के जो किंग्स थे और उससे जो काफी थी वहां के मश्चूर वाकियात है, वो हुए, पिर इबराहीम के साथ उनके सफर में उनके बतीजी हज़रत इलूत थे, जो अरिया में मुकीम है, उनकी जन्दान के बाद जो शक्सियत इस जमीन से जुड़ी भी है, वो अज़त दाउद की शक्सियत है, यानि जब हम देखते हैं कि बनी इसराहिल मिसरो से निकले, उसके बाद एक तवील अरसान उनने रेगिस्तान में गुजा रहा, और उसके बाद उस जमाने में जो प्रॉम अज़त दाउद के बाद दाउद के बाद दाउद के बनी इसराहिल की लिडर्शिप समाली और उस सर्दमीन के एक घर्षिप में वो फलस्तिन में दाखिल हुई, ठीक है, वहाँ कनानी रहते थे उनके साथ उनकी जंग हुई, और तक्रीबन यानि एक 100-100 साल उनको यहां पर लगए यह जंग करते हुई, फलस्तिन फते करते हुई, उसके बाद जो मशूर वाकिया शावल बिन कैस जिनको तालूद कहा जाता है, ने बनी इसराहिल की लीडर्शिप समाली और फलस्तिनियों से जंग की, और फिर वहाँ पर उन्होंने जालूद जो उनकी लीड कर अज़त दावुद ने इसको कदल कर दिया, तालूद की उफात के बाद दावुद अलस्तिन ने बनी इसराहिल की लीडर्शिप समाली और उस सर्दमीन के एक हिस्से पर अपनी हुकूमत कायम की, उनके बाद जो अजीम तरीम हुकूमत कायम हुई, यानि हजद सुलेमान की हुकूमत रही, यानि 923 बिफोर क्राइस्ट, उनकी दोर में जो हुकूमत है मुमलिकत उसमें बहुत तौसी होती गई, है ना, तो अगर यहां हम देखे, तो यहूद एक्चुली, यानि अगर इस सेर की 11,000 साल तारीख है, तो जब यहूद यहां पर आए और उसके बाद जो एबिटन्स थे, जो वहां के मकामी लोग थे, उनका कतलियाम करगे उस मुल्क पर कबज़ा किया था, फिर है सुलिमान के जमाने में वो अजीम तरीन जो मस्दीद है जिसको हैकल कहते है, टेंपल अफ सुलमोंस, जिसको कहते है हैकल सुलिमानी, यह हैकल सुलिमानी अब यह मस्दीद गिराएंगे हम, और फिर हैकल तामीर करेंगे, और उसकी तामीर के बाद उनका जो मसी है, जिसको वो इंतदार कर रहे है, वो मसी लोड कराएंगा, और फिर उनका गेलिटर इसराइल जो है, यह दुनिया में वसी वरीज उनकी हुकुमत कायम होंगी, और सुलिमान के बाद यह हुआ, कि यहूद के दो गुरूप हो गए, और एक गुरूप का नाम था यहूदा, एक डड़े का नाम, उसकी राज़ानी यरोशलम थी, और दूसरे का नाम इसराइल था, जिसकी राज़ानी नाबलस में थी, अब हुकुमत की इस तक्सीम के बाद, यानि बनी इसराइल को एक उरूज हासिल हुआ, उसके बाद किसी भी कौम में जो जवाल के असबाब होते है, वो सारे असबाब जो है, बनी इसराइल में पैदा होने चले गए, यानि उन्होंने अंबियाई तालीम को छोड़ दिया, और वो सारी चीजे जो पुरान में इ इसराइल गए, ये एक वादा था जिसे पुरा होकर रहना था, ये सुरे बनी सराइल के आयत नंबर 5 में अल्ला ताला ने बयान फरमाया, तो इससे मुराद बनी सराइल की वो तबाही थी, जो आशूरियों और आहले बाबल, यानि इराक के हाथ उनको हुई, तो पहले पर ये इर्स बता रहा हूं, तो अराउंड 920 विफॉर क्राइस में, इसराइल इसराइल के पैदा उने से 920 साल पहले उसने उस पर हमला कर दिया, और उस वक्त जो बहुत सारे योगियों के अलाकों पर उसने कब्दा कर लिया, और उनको अपना गुलाम बना लिया, इसरा पहले मिस्र ने उनको कमजूर कर दिया, उसके बाद 587 विफॉर क्राइस में, इराक यानि बाबुल पुराना नाम है, इराक नया नाम है, तो बाबुल का जो बादेशा था नेपोकेट नजर, जिसको उड़्द में बख्त नसर कहा जाता है, उसने यरोशलम समेत पूरी ज ज़ते सुलिमान ने जो हैकल बना कर गए थे, उसने उसको तबाव बरबाद कर दिया, और पुरा हैकल जो उसको गिराद दिया, यहुदियों की जितनी मजभ़भी कितावी थी उनको जला दिया, और यहुदियों के पास एक, मतलब ताबूत है, संदूक जिसको कहा जाता ह ताबुते सकीना तो उसमें यह था कि जब वो लोग सहराय सीना से निकले थे यानि जब उनकी एक नसल पूरी रेगिस्तान में जवान हुई तो जहां उनको मन अरसलवा खाने के लिए दिया जाता था तो उस जमाने की कुछ यादगारे है ना कुछ सफात थे जो मुसे लिए लिए थे यादगारे थी वो उन्होंने ताबुते सकीना के अंदर लेकर वहां से वो गए तो उसने वो ताबुते सकीना भी उनसे चीन दिया और यहूद की चारसो साला हुकूमत के खात्मा कर दिया तो यह पहला अजाब था जो उन पर नाजिल हुआ उसके बाद यह इरान जो था फारिस यहनि और पुराना नाम है तो फारिस यह परशिया जिसको कहा जाता है ठीक है कीडिया कि अटीश्या में कर57 हाय परके फलस्तीन पर बड़े बड़े पादरी जो है कतल हो गए और बैतुल मक्दिस में जो सबसे ज्यादा मुकदस सलीप थी इरानी वो भी अपने साथ ले गए तो इस हमले में यहूद का बड़ा दखल था उन्होंने इरानियों की खूब मदद की उसके बाद फलस्तीन पर इरानियों की हुकमत कायम हो गई तो एक तवील अर्से तक दिला उतन रहने के बाद यहूदियों को फिर से फलस्तीन में रहने की आजादी मिल दे अब इरानी दोर में उन्होंने फिर से बैतुल मक्दिस जो है वो दोबारा तामिर करवा लिया इरानी दोर के बाद यह हुआ कि एलेक्जेंडर गजा और अलकुट्स ये इस पर भी उसने कब्जा कर लिया था और इन सब को जो है ग्रीक जो उस वक्त एमपायर था उसके अंदर इसने इसको जम कर दिया ठीक है लेकिन यह हुआ कि उसकी वफात के बाद उसकी सल्तनत में काफी जगड़े हो गए और उसके जनरिलों में पूरी हुकुमाते तक्सीम हो गई जब उसकी हुकुमत कमजोर हो गई तो रूमियों का उसके बात दिये हुआ कि यहुदी जो है वहां से बगावते करने लग रूमियों के खिलाफ रोमन इंपायार ने जब उसके लिए तो उस वक्त तो जो रूम का बड़ा जो सबसे तो वो यह कर रहे थे कि उस आजदी को इस्तिमाल करके अपनी मजभी हुकुमत एक कायम करना चाहते थे यहुद हमेशे चाहते कि उनके खास हुकुमत कायम उनके एक स्टेट कायम हो तो टाइटस ने काफी उनको बरदाश किया लेकिन उसने बाद में उन पर हमला कर दिया यह 71 के अंदर हज़त इसा की पैदाश से 17 साल पहले बीफूर क्राइस 71 में पर हमला किया और अलकुद्स पर कबला कर दिया और पहले जैसे मैंने बदाय नेवो के नजर ने किया उसने वैसे ही टाइटस ने भी किया उसने बड़ी इतेदाद में यहुदियों को कतले आम कि तो यह जो हमला था टाइटस का इसके बाद से यह 71 बिफूर क्राइस के अराउंड यह अटेक भूए था तब से लेकर अब तक यहुदि उस सर्जमीन से बाहर थे तब से लेकर अब तक यह इलाका उनके हाद से चला गया था और उसके बाद से वो मुसलसल कोशिश कर रहे ह किसी तरह फलस्तिन हमारे कबजे में आ जाए और हजरते सुलेमान का जो हैकल है ना जो टेंपल आफ दा सोरोमोन है वो फिर से वो किसी तरह दो बाद को कायम करें आप देखिया कि इसके लिए यानि हम यह कहेंगे कि इसका जजबा जो है यहुदियों का कितना ज्यादा है क है दुनिया पर कि यहुदी हफते में चार मरताव यह दूआय मांगते हैं कि दो हजार साल से कि बैतुल मक्तिस फिर सुनका कब्जा हो जाए यानि उनके जितने मजहभी तैवार होते जो फेस्टिवल्स होते जो तक्रीबात होती तो उसमें यह करते हो कि घरों में यह ड्र से बिटाए गई कि फलिस्तिन तुम्हारा है और तुम्हें उसे दुबारा हजिल करकि है कले सुलमानी थामिर करना है अबुबकर ने रूमियों के जहरे कंट्रोल याने उनके अंडर में सीरिया था उसको फते करने के लिए लशकर भीजा है उसकी कैदत उम्र बिनास शर्जील बिनहसना अबुबद बिन जर्रा कहीं सहाब एकराम ने कि और उन्होंने रूमियों से कई जंगे हुई लेकिन ये फते जो हुआ फलस्तिनिया से उमर के जमाने में हुआ है उमर ने यह किया कि अलग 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 महास पर लोड़ रहे थे तो हुआ हमारी प्राइरिटी जो है वह अलकुछ को फते करना है तो तो मनें सारी फॉजे को एक जगा जमा कर लिया जो अलग-अलग जगा जंग कर तो यर्मोग की जो जंग है जो 51 हिज्री में जब यह अहम तरी जंग हुई इसमें अधर खाली का रूमियों के साथ सख्त मौरे का हुआ जबरदस्ट जंग हुई जिसके नतीजे में फलस्तिन की तारीक मुसल्मानों को एक फैसल कुन फते नसीब हुई और तमाम रूमियों को फलस्तिन से बाहर कर दिया गया इस यह जो फते मुसल्मानों को नसीब हुई इसका काफी इस्टोरिकल बैक्राउंड है जिस वक्त मुसल्मानों ने चार महिने तक उसको मुहासरा करके रखा था और मुसल्मानों की फौज के जो कायत तेज़ते अब TOM Whenever तुमारे जो RULER है जो खलीफा है उससे हम लोग बाते करेंगे यानि वाdirते करेंगे और यह चाबियां जो हम उसी कहाँ पने दें तो यह जात जात बैधा गया तो यह बात क psychology के परगे अब क्रिस्ट ने अब यहां दिखे कि कृष्टिस्ट ने उसमें कंडिशन रख़्ी उस्वाइदे के अंदर उस पैक्त के अंदर कि आप यहोदियों को इस शेहर से बाहर निकाल देगे उसी बुनियाद पर हम यह मौइदा करें तो अलग है असा नहीं चाहरे थे लेकिन आप देखें कि इसमें कई मश्वूर वाकात है यानि हज़रत उमर उस वक्त अमिरुल मुमिन तनहा अपने गुलाम के साथ एक उट पर बैतुल मकदस के सफर पर रवाना हुए यानि आम तोर से यह होता है कि इस तरह जब कोई पैक्ट करने कोई रूलर जाता है तो वो अपन करने की बारी आई जिस वक्त वो शहर में दाखिल हुए तो उस वक्त उनका गुलाम बैठा हुआ था और जो सवारी हज़रत उमर जो है पैदल थे मुसल्मानों ने हज़रत उमर को देखा तो उन्होंने बड़ी तक्बीर और तहलील के जरी उनका इस्तक्बाल किया और जि सब्सक्राइब तो उनके जिसम पर मामूली कपड़े थे जो कई जगा से फटे वे थे तो जो क्रिस्टियंस थे वह काफी पैसे वाले थे उस जमाने में तो वह दोग देख रहते और मतलब उनको काफी ताजिब हो रहा था कि यह मुसल्मानों के इतना बड़ा रूलर है औ इसना बड़ा लश्कर इनके पास है और मतलब इतनी साधा इनकी जिंदगी और इनके कपड़े ऐसे हैं जिस वक्त तुमार वहां गए तो रास्ते में कीचर था तो गुलाम ने कहा कि आप सवारी पर बैठ जाईए मैं कीचर में से कहूंगा तो मनें कहा कि नहीं कोई बात करने जा रहे हैं या जैसे आज आज कि वई आउस में जाएंगा तो बहुत ज्यादा आदमी यह रहेंगा कं ど करेंगा बहुत ज्यादा सवरेंगा सजेंगा और पुशिश करेंगा कि जो वर्डली स्टेंडर्स है उनको मीट करें तो अबुविदा बिन जर्रा को खराब लगा कि यारी हमारा अमीर कैसा है जो मतलब ऐसी फटेवे कपड़ों में आ गया की चड़ाय तो जूता हाथ में ल तारीखनके अलब फाज हैं तो उनके सीने पर हाथ रखा और चाम यानि अबुविदा बिन जर्रा अश्रा मुबश्रा में थे और बड़े दर्जे के साहबी थे अलगर रसुल्याने उनके तालुख से कहा था है ये इन। तो उनकी बड़ी अजमत थी तो था तो उमर ने उनकी सीने पर हाथ रख़ा और का कि काश तुम्हारा लावा, किसी और ने बात पही होती तुम लोग दुनिया में सबसे ज्यादा जलील सबसे ज्यादा हकीः और सबसे कम तेदाद में थे लेहाजा जब भी तुम इसलाम के लावा किसी और चीज के जरी इज़त तलाश करोंगे तो अल्ला तुम को जरील कर देगा फिर अज़त उमर ने उस पूरे शैर को जो है अमान दे दी और इस बात की जादा दी कि वो अपने तरीके पर इबादत कर सकते हैं उनके जितने गिर जागा दूसरी इबादत गाया थी तो मनें किसी को कोई टेच नहीं किया जाएंगा यानि अल्कुच की पूरी 11000 सालना तारीक में शायद पहला यानि सबसे रह्म दिल फाते जो है लोगों ने देखा वह जाएंगे थे तो वहां पर गया नमाज आदा की उसको साथ किया पाक किया फिर वहा हाँना नमाज आदा की तो मजदेथा सामनों की जिसमें उम्मर ने सूरह 7 और सूरह इसरा पड़ी तो इसमें एक बात ऐहम है इंपॉर्टन्ट है यानि confirming जिसव मन उनका कोई इबादत खाना नहीं था और बाहर से उनका दाखला भी ममनू था तो ये उमर के जमाने में ये फते हुई पहली फते उसके बाद जब मिडिवेल प्रेड आया करूने वस्तम है तो योरोप ने क्या किया कि बड़ी उन्होंने फौज एकर टकी तो मैंने काफी ट्र करें के मजभी जंग जैसे हमारे जहाद को जाता है उसी मानों में आप समझ लीजी उस तेले भी जंग कहा जाता है तो यह जब 11th century जो थी उसके आखिर में जो वेस्टरान एंपेरिलिस थे तो उन्होंने फिर से योरोप में जो हमले वहां से शुरू किये वहां उनके आप बहुत ज़्यदा पॉपलेशन बढ़ गई थी और रौ मटिरियल नहीं था बादिशाओ की दर्मयान आपस में जगड़े हो रहे थे तो उन्होंने सुचा कि इसका क्या अहल निकाला जाए पोप ने और जो बॉन दूम था उन्होंने तो उन्होंने यह किया कि लोगों के स सब्सक्राइब कराना और फिर उसके लिए कहानियां गड़ी गई यह कहा गया कि इसायों पे जुल्म होता हुआ उन्हों की बादत नहीं है या तैसा की कबर खुदी और इस तरह के कई चीज़े जो है वो यह निए फेक निउस जवाने में क्रेट की गई और बड़ी मख्फिरत हो जाएंगे तो यह मुकमल तोड़ से इसायों ने उसको बजभी जंग बना दी इसको सलेबी जंग का जाता है है यह निए क्रोशेट्स हम देखते है कि जब से जो क्रोशेट्स शिरू हुए थे तो जब डबलू बुश जा डबलू बुश ने इराग पर हमला क कर दिया उस जमाने में 40,000 की फॉजों लेकर आए थे जो काफी बड़ी फॉज थी तो वहां जो मिसरी फॉज थी उसने आतियार डाल दी है और 1099 में जो क्रिस्टिंस थे वह अलकुत्स में दाखिल हो गए आप देखे कि अमर थे जब दाखिल हुए थे तो कितना उन्होंन जो स्टेट्समें थे जिसे एक आदमी जिसने जो इस्टोरियांस था उसने लिखा जो उसक जिंदा था कि मैं लाशों के दर्मियान बहुत मुश्किल से रास्ता बना कर आगे बल सका यहां तक कि खुन मेरे घुटनों तक पहुँच गया है ना एक ने यह लिखा कि पूरे यानि इतना मज़ीद अकसा में इतना खुन बहाया गया कि उसमें जो बोडी के पार्ट्स थे वो खुन में तैर रहे थे वो है ना तो इतनी लाशे और इतना खुन जो है यानि जाहरे सब्तर हजार लोगों की लाशे बहुत ज्यादा यह बड़ी तेदाद होती तो उसके इसायों ने वहाँ कब्जा किया बेंतिया मजाली मुसल्मानों के उपर डाये और यह उनका कब्जा 88 एर्स तक रहा और 88 एर्स के बाद सलावदीन अयूबी ने बैतिल मक्दिस को आज़र कर रहा है वह उनका पूरा नाम अन्नासिर यूसुप बिन अयूब था और इनुझों ने जो एंपायर बनाया था जैसा मुगल एंपायर वैसे इन्हों ने अयूबी एंपायर जोए ख़ड़ा किया था तो सलावदीन अयूबी इस इसे नहीं है कि मुसल्मानों के यह बड़े फिगर है बलकि यह वर्ड हिस्ट्री के बहुत फैमस फीगर है है ना यानि उनकी जो शक्सियत है मुसल्मानों के लिए बलकि वर्ड हिस्ट्री में उनका काफी बड़ा मकाम है उनकी पैदाई जो है एराक के शेर तिक्रेट में थी और वह आयूबी सल्तनत के बानी थे तो बहुत है उनका अखलाग बहुत अच्छे थे सखावत बुर्दबारी तो इसकी वज़े से यह हुआ कि इतनी जो तवील जंगे चली तो सिर्फ मुसल्मान नहीं बलकि क्रिस्टिंस भी उनको इज़त की निगा से देखते हैं आप देखिए कि मजभी बुनियान तो परे जंग हु जब हुआ तो उसके बाद मिसर का हाकिम उनको मुकरर कर दिया गया तो उसके दमाने में उन्होंने यमन फते किया और नुरुद्दिन जंगी के इंतिकाबाल पूरे हुकुमत के वो हुक्मना बन गए इस तरह उनका काफी बड़ा यानि कहेंगा है कि एम्पाय सलाओदी न लाते थे और मुस्तकिल यानि हाजी ओपर हमले करते काफिले को लूटते तो सलाओदी नहीं भी काफी दिनों से उनके हरकतों से परेशान थे और ये सारी चीज़े वो देख रहे थे लेकिन चुकिए मोहाइदा था और उसकी पासदारी थी तो वो उसके लिए खामोश थे लेकिन 1186 में एक ऐसा वाक्या हो गया इसके बाद फिर उस मोहाइदी की कोई हमयत बाकी नहीं रहे गी यानि रेनॉल्ड जो उस जमाने में उनका बड़ा सिपेसालर था उसने ये जसारत की कि बड़ी फोज लेकर मदीना मुनावरा पर हमले के लिए वो आ गया यानि यह व इस पूरे जंग चलती रही दो साल तक और इस जंग के नतीजे में तीस हजार क्रिस्टन जो है मारे गए और उतने ही वह हलाक हो गए रेनॉल्ड गिरफतार हुआ और अपने हाथ से उसका सरगलम किया असल वज़े यह थी कि रेनॉल्ड जो था तो वह अपनी तक्रीडों में अपनी गुस्ताख्यां किया करता था और यह बाते सुल्टान से अपने हाथ से कतल करूंगा तो हाला कि अगर कोई गिरफतार हो गया तो उसको माफ कर देते थे लेकिन रिनॉल्ड को उनने ऐसा नहीं किया बलकि अपने हाथों से उसका कतल किया इस फते के बाद सलावदीन एवी ने बैतुल मकदिस की तरफ रूप किया और तकरीबन एक हफते तक वड़ी खूंगरेज जंग चली और फिर मसीयों ने यानि क्रिस्टिन ने हतियार डाल यानि पूरे 88 एयर्स के बाद बैतुल मकदिस मुसल्मानों के कब्से में आया और पहले से फरस्तिन से मसीय जो क्रिस्टिन गवर्नमेंट थी वो खतम हो गए तो बैतुल मकदिस की फते सलावदीन एयूबी की जिंदगी का सबसे अजीम उश्यान कारनामा है जब वो दिन जंगी की खाईश पूरी करने के लिए सलावदीन एयूबी नहीं वो मंबर वहां पर जाके रखा आप देखिए कि हज़एत अमर का जो मिसाली किरदार था वो हमको सलावदीन एयूबी के यहां भी नजर आता है ना यानि जब वहां वो दाखिल वे तो उन्होंने जल प्रिशन का फिदिया दिया रूल तो था आगे फिदिया देना एंगे लिए पैसा नहीं था अभी या तो उनको कई किया जाया यह कुशा दूबा लेकिन उनको छोड़ दो तो बेरहाल इस तरह यानि बहुत ही अदल का और इंसाफ का मामला सलादी नहीं भी नहीं किया तो बैतुल मुगर देफ़ फते के साथ यरोशलम की क्रिस्टिन गवर्न्मेंट खतम हो गई जो फलस्तीन में पिरले 88 साल से कायम ते और पूरा फलस्तीन जो है उम्सलमानों के कबजे में आ गया तो उसके बाद तक्रिबन साथ सो एक सट सी सेवन हड़ेट सिक्स्टि यर तक मुसलमानों की हुकुमत वहां पे कायम रही नहीं 1948 में जब अमरिका, बिटान, फ्रांस इन्होंने साधिश करके वहां पर यहोदी उसकी सल्तनात कायम कर दी और बैतुल मकद इसका निश्विस्सा जो है आदा हो योग्यों के कबजे में चला गया तो बहराल तो जब सल्तनात ने यह फटे किया तो उसके बाद जब यह खबर यूरोप पहुंची तो पूरे यूरोप में कोराम माच गया और हर तरफ जो है लड़ाई की तही आरिया होने लगी यह उ उस वक्त इंग्लेंड का जो किंग था रिचर्ड लाइन हार्ट इसको का जाता है रिचर्ड शेर दिल रिचर्ड वो अपनी बहादूरी के लिए बहुत मशूर था फ्रांस का बादेशा फिलिप ऑगेस्टस वो अपनी फॉज लेकर आया और पूरे यूरोप ने मिलकर एक बड़ी फॉज तैयार की यहनी कुछ किताबों में 6 लाग कुछ में 7 लाग जो है तो उनकी तेदाद बताएगे तो तकरिमान इतना बड़ा लशकर यह यह योरोप से रवाना हो और अका एक जो बंदर का है यानि पोर्ट है वहां पर जो है मुसलमानों की शेरों का मुहास सब्सक्राइब कर रहा था तो फाइनली फिर मुसलमानों ने सरेंडर कर दिया और दो लाक अश्रफी जो है उन्होंने जंग का तावन अदा किया और यह कहा गया कि मुसलमान अहत्यार डाल देंगे तो उनको आज़त कर दिया जाएगा लेकिन बेरहाल फिर हमेश्य की तरह जो है क्रिस्चनस ने अपने वादे की खिलाफी किया जो बी मुसलमान ने अतियार डाले थे उनको सब को कटल कर दिया तो इसके बाद आका फिर उसके बाद असकला कई कई शेर जो है उनके फत्थे होते रहे सुल्तान और उनकी फोज बहुत बातदूरी के साथ लड़ी ल जो है उनके कबजे में चले गए फिर आखरी लड़ाई वह बैतुल मक्दिस के पास हुई लेकिन उसके बाद मुसलमान जिस तरीके से लड़े और जिस पेजिग्रे से लड़े तो उसके बाद क्रिस्चिनस जो है उसके बावजूद वह हार गए लास्ट जो फाइट थी व वो मुसल्मानों के पास रहेंगा चार शहर जो है वो Christians को दिये गए एक इलाका जो है उसको आजार्थ कर दिया गया तो और इससे जो यह थर्ड सलीबी जंग थी इसके बाद यह सावित हो गया कि सुल्तान सलावदी नई भी दुनिया का सबसे पारफुल जो हो हुकमरा है जि सल्वानों के जितने भी रूलर्स रहें उन्होंने हर दौर में कुछ ना कुछ वहां कंस्रक्शन किया उसको आगे बढ़ाया यह अभी जो मौजुदा नक्सा था इसराइल के आने से पहले वह यह नहीं कहा जा सकते कि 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 एक आदमी ने वो पूरा बनाया है ना तो हर सबसे इंपोर्टन्ट जो वाल है इनकी जिसको दीवारे गिरिया का आ जाता है दीवारे गिरिया क्या है कि है कले सुलेमानी जो था सुलेमान का वो तो पूरा टैटरस ने गिरा दिया था अलवता उसकी एक दीवार बज गई थी आना यह काफी बड़ी दीवार है 21 फिट क दीवार होंगी तो वो आखरी निशानी है उनके पास हदर्द सुलेमान की ठीक है तो पूरी दुनिया के यहुदी जो है तो जब से यानि क्रिस्टन ने तो उनको अलव नहीं किया था लेकिन जब से मुस्लिम गवर्नमेंट थी तो मुसल्मानों ने यहुदियों को भी वह पिर चली गई थी तो सुलेमान सानी जो था मश्यूर उस्मानी सुल्तान उसके जमाने में वह दिवार जो है उसकी दर्याफ्ट हुई तो सुलेमान सामें ने उसको फिर साफ करवाया और यहुदियों की इजादत थी कि वहां कर अपनी इपादत कर सकते हैं तो आज भी है यूट्यूब वगएरा पर वो दिवार जो है वहां पर है और वो यहां पर रुखते दोते और सब उनका काम करते तो बेराल फिर फुर फलस्तीन के दमाने में मतलब 709 में नेपूलियन बुनापार्ट में फलस्तीन पर हम्ला किया था और वह करीब आ गया था और इस बात म लेकिन अखीर वक्त में बिल्कुल मुजाइदीन इतने जोश और जजबे के साथ लड़े कि बुनापाट को वहां से वापस लोटना पड़ा तो यह पूरी तारीख थी फलस्तिन की यहां से मुसलमान उसमें इन्वाल हुए उसमें आखिर दोर जो रहा यह आखिरी जब मुस तुर्कों के पास थी लेकिन उनको भी उन्होंने पार्टिसिफिशन दिया और उनके जमाने में जो है यहुदियों ने काफी पार्गिनिंग शुरू किया और उनसे कहा कि तुम यह जो हुकुमत है यह हमको दे दो इसके बदले में यानि माल उज़र जितना दौलत कि मैं फलस्तिन के बालिश मिटी से भी दस्टपरदार नहीं हो सकता हूँ इसलिए कि यह मेरी मिल्कित नहीं बलके मेरी कौम की मिल्कित है मेरी कौम ने इस सरजमीन के लिए कुर्बानिया दी है और अपने खून से इसको सहराब किया है यह बहुत ही स्टोरिकल उनका तो यह अंजुमन ने फिर साज़िशे करके सुल्तान अब्दुलामीद को जो है डिजॉल कर दिया उनको माजूल कर दिया तो यह इंशाला आगे के अगले हफते के सेशन में हम कवर करेंगे यहां से आगे के हाला के सयुनी तहरी कैसे बनी जाइनिस मुवमेंट किस तरह मुस पिर यहूद की जो इयरी है जो एकवाल ने काता है कि साथ की अपनी बीदेख औरों की आईयारी भी देख तो मुस्लमानों की क्या साथगी रही और विक्तरा फालस्तिन हमारे हाथ से निकल गया तो इंशालला वो अगले हफते के लेक्शर में हम देखेंगे जजा कर लाह